पूर्ण के स्टुएंट में आरती आप सभी कदा क्लास्मेट गुरू में हार्डिक सौगत करती हूं तो आई होप आप हमाई डेली की करेंट अफेर्स देख रहे होंगे और आपको अच्छी लग रही होंगी तो हम डेली के आ करते हैं जो भी इंपॉर्टन न्यूज रही हो पर इसमें चाहें दा हिंदू हो और टाइम आफ इंडिया हो या कोई अलग नीजपेपर हो किसी में भी इंपॉर्टन न्यूज होती है जो एक्जाम के साबसे बहुत लगता है कि कोशन्स बन सकते हैं उसको में यहां पर डिसकर्स करते हैं उसके बाद हम नीज पर जाते है चले स्टार्ट करते हैं आज के कोशन्स तो है नेशनल इन्वेस्टमेंट और इंफ्राइस्ट्रॉक्टर्चर फंड लिम्टेड नियूक्त मुख्या कारेकारी आधिकारी प्रबंध निदेश कौन है ठीक है तो कोशन क्या है जो हमारा नियूक्त हुए हैं उसके कोई नए नियूक्त हुए हैं कारेकारी अधिकारी उनके बारे में आपसे पूछ रहा है तो इसका हिंदी के नेशनल इंवेस्टमेंट एंड इंफा इंफ्रास्ट्रॉक्टर्ट्चर फंड लिम्टेड इसके नियूक्त कारेकारी आधिकारी कौन से हैं आप आप्सं देख लिजए पहला ज़िद्धर दूसरा अप्षिन heeft संजीव अगरवार तीसरा होट संधी परोड़ चौथ क्वाधन राभी मने संधीप पर ओडदा चौठ संजीव परोड़ा छ स्का आंसर सब्साइब यह तो आप इसको देख लीजेगा लेकिन वहां पर रह गई थी मैं थीम बताना भूल गई थी आपको तो मैंने इसको पूछन के पूर्म में आज सेट करी था कि जो रहे गया वह आपका कवर हो जाए तो पूछ रहा है अनाध दिवस जो हमारा है विस यूद अनाध दिवस बना होना चाहिए मतलब होना तीसरा उप्षन क्या है वील्ड और फ्यूचर फॉर चिल्ड्रें चौथा हमारा उप्षन यूद्ध रोके और अनाधों के लिए आसा यह चार हमारे उप्षन दिए गए जो पर आपको सही लग रहा है उसको मा करिए तो इसका सभी आप्षन क्या बहुत बढ़ गई दो चार सालों में इस लिए भी यह बहुत आप में इंपोर्टेंट हो जाता आप इस पर जरूर नजर बनाए रखी है कि इससे अगर रिलेटिट कोई नया पॉइंट है कोई नया आर्टिकल इन फ्यूचर आता है तो आप उसको जरूर ध्यान दीजेग ठीक है इसके बाले स्पस्टी करण क्या है इस वर्स विश्वा यूद अनाथ दिवस को दो सक्तिसाली विश्वों के साथ मनाया गया है अनाथों का जीवन मैने रखता है पहला टॉपिक था हमारा दूसरा क्या था यूद्ध प्रभाइद बच्चों के लिए खड़ा होना हें उनें सर्कार में यह कोयि स्थापित करने की योजना बन रही है इसमें वैस्विक दर्सकों के लिए भारती वस्तुहों को प्रदशित करने और संगरहित करने के लिए सोरूम और गोदाम होंगे मतलब ऐसी कोई जगह बनाई जा रही है जहां पर बहुत सारे इंडियन जो important सामान है वो भी होंगे तो आप उनको वहाँ से खरीद भी सकते हो और अगर कोई भारती या विदेशी विक्त उनको देखना चाहे एक तरह के सोरूम में भी उनको सजाया जाएगा ताकि आप देख भी सको उसको नाम क्या दिया गया है भारत पार्क दिया गया है और वो कहां पर खोला जा रहा है और इस से रिलेटेड आपका कोईशन है ठीक है तो हमारा उप्सन क्या है UAE है पहला दूसरा है अबुदाबी तीसरा हमारा इटली है चौथा हमारा उप्सन जापान है तो इसका सही आंसर क्या है इसका सही आंसर होगा UAE तो UAE ऐसी जगे है जहां पर हमारा ये भारत पार्क स्थापित किया जा रहा है ठीक है इसमें देख लेते स्पस्टिकरण क्या है समाधान भारत सरकाल समयुक्त अरब अमिरात U.A.E. में एक समर्पित व्यापार छेत्र भारत पार्क खोल नहां है ठीक है जिसमें वैस्विक दर्सकों बतम विश्व के किसी भी कोने सकोई भी दर्सक वहाँ पर आ सकता है चीजों को देख सकता है वहाँ पर गोषदाम भी होंगे सोर पारे मंत्री हैं उन्होंने ये डील साइन की है या इस चीज को ले करके उन्होंने आगे दी बाते कही है ठीक है नेक्स्ट नमारा कोशन देखते हैं आज का नेक्स कोशन का स्टैनफोर्ड यूनिवर्सी और निम्रखित में से किसने मोबाइल अलोहा पेस किया है एक पेस किया है जिसने तो पूछ रहा है कौन सी कंपनी है या कौन सी मोबाइल फिर फिर की चमताओं को आगे बढ़ाने वाली ओप्रेशन कंपनी है इसके बारे में पूछा है तो उसके आप्सन देख लेते हम हमारा पहला और सिसको तीसरा ऑप्सन है गूगल डीप माइंड ठीक है तो क्या है इसमें क्या दिया है स्टैनफर्ड युनिवस्टगी ने मोबाइल अलोह एप अलोहा पेस्ट किया है एकत्रेकस मोबाइल पेस्ट किया है जो एक रोबोटिक प्रणाली है कम लागत वाले पूरे बॉडी पूरे बॉडी टेली ऑपरेटर के माध्यम से दूरी मैनुवल मोबाइल जमताओं को आगे बढ़ाती है नवचार जो गूगल डीप माइंड के मौजूदा अलोहा सिस्टम पर आधायत है रोबोटिक सीखने में दगतिसील और पूरता को सबसे अच्छा लाता है मतलब यह जो है गूगल डीप माइंड ने स्टार्ट किया है एक तरीके से क्या है किस भारती राज्यों ने गूरोह दोजा चोडिस की सुरुवात की है यह कोशन है खिस भारती राज्ज ने गूरोह तो जो परव है दो refuse की सुरूआथ की है । हम आप्संथ देखते हैं हमारा ओप्सं पहला क्या है पहला हमारा है बिहार الخर असं में केरल है गुजरात कि हमें पता लगे कि हमारे कितने टुमारी इसका सही क्या होगा असम तो असम राज है जिसने गुडोट 122 की सुरुएइट की है यह कोषिन आपसे पूछ सकता है तो फिर क्या है असम सरकार ने 35 जिलों में फैले 43498 सरकारी स्कूल के लगभग 406,006 के परदर्शन का मुलांक लांच किया है तो इसकोल की बच्चों से इसमें अपने ब़ुदी होगी तो आपने की बढ़ी पहल है यह जो आसाम स्टार्ट की है तो आप इसको याद रखेगा तो चलिए आज का हमारा जो सबसे पहला इंपॉर्टन टॉपिक है वह है लवन मिशन जो हमने हाली में लास्ट टूटूटूटूटूटूटूटूटूटू सेप्टेमबर मन्त में भेजा है उस इसलिए मैं आपको बता रही पहुंच गया है अपनी अर्बिट में पहुंच गया है भारत का यह इस तरह का पहला मिशन है सोलर मिशन जो हमारा है जो आदित्य आलवन टाइप का मिशन है जो एक इंपॉर्टन जगह है सूर्य और प्रत्वी के बीच में ठीक है मैं आपको इमेज के तुरू आगे समझ हादों की कैसी जगह है वहां पर एक ऐसा पॉइν्ट है जहांपी σταफ मिशन भीजते है हुआ पर कोई हम सैटलाइट भीचते हुआ है इसकी इसको भी जा गया दो सीतर श्यटा मोई किया था ठीक है इसके बारेब में इत फर्स्ट सोलर मिश्ण यह पहला मिशन यूजिंग पेलर सेटेलाइच वी कर सेटराइच वीकल करने की लिए जो कुरोना बोलते हैं और क्रोम स्पेर है और करोंड़ घ्रोनमिक बल्चाए सब्सक्राइब करेंगे किसके बारे में हम जानकारी इखटा करेंगे तो कुरोना की जो भी है वहां पर सूर्ड की तरफ या क्रोम स्फेर की अठीक है नेक्स्ट मारा कान कालेक डाटा बाउट कोरोनल मास्ट इंजेक्शन इजेक्शन विच विल आल्सू इंफोमेशन और स्पेस वैदर प्रेडिक्शन बताब जो भी वहां पर जो भी बॉडिज अबलेवल हैं सूर्ड की चारों तरफ वहां पर जो चीज़े अबलेवल उनके स्पेस में इसने घंख होता है गटित होती हैं उनके पडाड में भी हमेशसर तो मिच्ज़े now your सकता है तो हम इसका फूल पॉर्म ही ही पता होना चाहिए ताकि हम इसको मतब पहचान सकें देख करके कि यह किस से रिलेटर पहले तो हमें नाम याद रहने चाहिए कि यह जो मिशल हमारा भेजा गया है उसमें सारे पेलोट से पहला हमारा क्या है V.E.L.C. Visible Emission Line Chronograph यह है नेक्स्ट हमारा है U.I.T. the solar ultraviolet imaging telescope है ठीक है तीसरा हमारा aspects है आदित्या solar wind particle experiment जो नेक्स्ट हमारा यह पापा ही किस एक्जाम में पूछा गया था कि यह क्या है यह इसका फुल पॉर्म क्या है तो क्या है यह सूर्ग जो एलवन में भीजा गया है उसके साथ एक तरह से पेलोड है इसका फुल फॉर्म क्या है हेलूइज क्या है हाई इनर्जी एलवन और बाइटिंग एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर है एंड मैगनेटो मीटर क्या है वीत इन्हांस्ट साइन्स स्कोप एंड अब्जेक्टिव स्पॉसिवली बाइद एक्स्टेंसी रिमोट एंड इन सूटू अब्जर्वेशन ऑफ दसन मतला भी यह क्या करेगा बहुत सारी चीज़े जो सन की है उनको रीड करेगा उनके बारमी इन यह सिग्नीफिकेंस आफ देमिशन क्या होंगे इसके मतलब हम इससे क्या क्या चीज़ें हम हासिल करेंगे इससे हमें क्या फाइदा होंगे आधिते एल्वन मैंसन विल इमेंचली है फुल इन डिस्क्रिमिनेटिंग बिटीन डिफरेंस सब्सक्राइब करते हैं उनके मुवमेंट चेंज हो रहे हैं नहीं इसके बारे जो भी इंपरमेशन है वहां से आराम से बेख सकते हैं जब यह मिशन गया है काम करना शुरू किया है तो इसने बहुत सारी इमज़े जैसे बेजी जिनको देखेंगा तो लगया कि कितनी खुसुरत फोटो जिसने वहां से लेकर भेजी है काम करने स्टार्ट कर दिया है यह फोटो है देख सकते अब ठीक है अब इसको बात में देख लीजेगा इस पॉइंट्स दियों इसको मैं डीटेल में दूसरे लगाया है मैंने बोला था आपको ना बहुत सारे पॉइंट्स हैं मतलब जो लांग रेजियन पॉइंट्स है और सिर्फ लवन ही क्यों हम बार और बोल ले हैं जबकि और भी अवलेवल है यह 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 फॉर यह फाइब है अगर हम देखे तो यह जो है यह सबसे कम स्टेवल पॉइंट्स है लेकिन फिर भी हमने यहीं पर मिसन क्यों भेजाए क्योंकि प्रिफवी के सबसे पास है जो सबसे ज्यादा से इस्टेबल है वह है चार और पांच लेकिन यह बहुत प्रिफवी से जो इनकी डिस्टेंस वह बहुत ज्यादा है कि हमारा जो मिसन भेजने का खर्चा वह बढ़ जाएगा इसलिए हम ना लवन पर ही भी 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 यह ज्यादा होगा तो इन फूटर माल 2 पर भी शकते हैं लेकिन यह तीनों पॉइंट से यह बहुत दूर है यह जो डूट है यह बहुत दूर है यह जो पॉइंट से पास में लेकिन आन से पीच सकता है इन फूटर कि जो जा आवज़ लग लग राट ये और य हमेशा क्या उता है दो वनमीज है मोने मोन लग ये निल पॉइंट से क् पीच में एक पॉइंट होता है हमेशा टिक यह इंके बीच में एक यह ठीक bright और एक यह है और यह अगर और आपकंक आग­ए उर्थ बॉह यहांपर हौt कि लगने हैं पॉंटस क्या होते हैं यहां बताई आपको इस के solid bodies के बीच में ऐसा point होता है जहां पे अगर हम मतलब कोई भी कोई भी हम अपना spacecraft रखेंगे या कोई भी अपनी भीज़ेंगे वहां पे तो वह कम move करती है वहां पे stable रहती है जैसे हम रसी खीचने वाला एक जो game खेलते हैं तो दोनों तरफ से जगर बराबर से force लगाएं तो बीच में कैसा point होता है जहां पे अगर कोई चीज़ा रखोगे तो मूव नहीं करेगी सबसे कम movement होगा तो क्या होता है जैसे कोई particle बार बार ऐसे घूम रहा है और बहुत अनिस्टेबल है तो हमें कोई भी एगर उसमें जाच परताल करनी है या कोई खोज करनी है या को experiment करना है तो थोड़ा मुश्किल होती है लेकिन जो पॉइंट पॉइंट है दो जो ग्रहों के बीच में जो पॉइंट होता जहां पर सबसे कम फोर्स काम करता है कि वह पॉइंट जगे इस टेबल रहता हो कहीं जाता नहीं तो इत्रे कि पॉइंट यहीं होते हैं कोई मिसन अगर वहां भेजने हैं तो हमारा सबसे कम खर्च होगा तो यह साई चीज यह रिपीट पॉइंट में लिखी हुए यहां पी इसको आप बाद में बाद देख लीज़ेगा ठीक है कि पूछ़ है सूर की के लिए भिएंट के लिए और कि उसको रीड करने के लिए लिए नाशा का पार्यकर इक प्राभ एक ब्राब इसन पत्ता लगाना है कि सूर के करोणा के माध्यां से उर्जा और गर्मी कैसे चलती है और सूर हवा के तवरण जो हवां चलती है मतलब तेज आग लगने की से बीजा गया नासा का पारकर सोलर प्रोब यह नंस तुछ्ण प्रोब हीलियस two solar probe किसका है पहले हीलियस two solar probe भीजा गया था नासा और भूत्पूर्व पष्च्मी जर्मिन के आंत्रिक एजंसी की बीच एक सन्यूक्त उधा हमता जर्मनी और नासा ने मिलकर भीजा था क्या हीलियस two solar probe भीजा था ठीक है नेक्स्ट हमारा क्या सोलर आर्बिटर डेटा एक अत्र करने के लिए एसे और नासा इसे प्लस नासा के बीच एक संयुक्ति मिसंट जो हीलियो फीजिक्स के एक केंद्री प्रश्न का उतर देने में मदद करेगा मतलब देखिए पहला हमारा भेजा है किसने नासा ने पारे का अधित्या एलवन मिसं तो यह सूर्ण से रिलिटर मिसंस हमारे हो गए आज कल यह बहुत चर्चाह बना हुआ है रेड़ सी जो है जहां से स्वेज करनाल है जहां से मोस्ट आप दा इंडिया वर्ड का जो सब्सक्राइड जहां से होता है वह स्वेज करनाल वहां पर इसी जो डिस्पूट चला जो वहां पर इसूस चल लें उसे हमें क्या फरक पड़ रहा है या हमें नेगटिव इंपक्ट हम पर क्या पड़ने वह देखेंगे वाई आर कॉर्गो सिप्स टेकिंग अलांगर रूट अरूट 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 कोड़ हो विल इंपक्ट एंड यहां पर यहां पर यहां पर सवेज कनाल जो है वहां पर जो भी समान जाता है या जो भी कॉर्गोस बगरा जाते हैं उनको पाईट के रूप में उनको लूट लेते हैं लूटने के वैसे खत्रा इतना बढ़ गया है और हलाता है कि अब जो भी समान जा रहा है वह यहां से जा रहा है है तो को सबसे क्क्राइब जो है वह एंड यांद रखी कोछपन आपसे सब बहुत है कि हमलता है यह उनपर यहां पर look in तो सोमालिया के पायरेट्स भी हो गये हैं तो इसे हो क्या रहा है 90 परसंट जो वहारा ट्रेड है इसी रूट से होता था तो इसके विए से बहुत सारी मुसीबदों को सामना करना पड़ रहा है ट्रेड जो है वह इंपक्ट हो रहा है हम चीजें ला नहीं पा रहे हैं भेज बहुत सारी नुक्सान हो रहा है हमें थी और हम क्या है पोल्द वगजड़ ऑगरा हो गया जो ओल्व भागरा है मतलब बहुत साही चीजे यूरोप सही मंगाते हैं वो सारी ठफ हो रही है ध्यर दिर यह चीजे महंगी हो रहे है तो यह बहुत नेगेटिव इंप्शान हो पर नेग्स क्या है मेरेज एक हमारा आर्टिकल अभी आया हुआ है हाली मेहारास्ट्रा से रिलेटर है क्या है इन माहरास्टा सुगर्केन बिल्ट चाल्ड मैयरेज रिमेन अन इनलिकेबल मतलब कि हम जो सोचते हैं बहुत पुराइन चीज़ें होगी अब यह नहीं हो लेकिन कि हमारास्ट्रा में एक सुगरकें एरिया है सुगरकें बेल्ट है जहां पर क्या और चाइल्ड मेर्ज़ें अभी भी हो रही है वहाँ पे चीज़ें बहुत जाद देखने को मिल रही है N a subject कि बच्चों को साथी करवा रहे है आंडर 18 दोलुका और लडकीन को साथी कrim बप्लाइं से इस्वन भी सब्ली में महारास्टा देरा 13 उप्लिंसे इंस इन टुज्य लेटार में कितने होएं 13 नहीं कितने हुए हैं थातीन वीच में 20 हुए हैं और 2018 में 82 केसे देखनों के मिले हैं मतलब यह भी पूरी तरह किसे खतम नहीं हुआ यह इसमें देख लिए जो राटा कुछ दिया हुआ है क्या दिया हुआ है अगर तीन चाइड मेर्ज़ होती है तो उसमें से एक जो है वो इंडिया में ही रहती है इसके लावा क्या है वर्ड में टोटल है जिसमें की 223 मिलियन जो है इंडिया में ही रहती है ठीक है इसके अलावा क्या दिया गया है इसमें अगर हम डाटा देखे स्टेट वाइस सबस्क्राइब जो होती है वह यूपी में 36 परसेंट उसके बाद बिहार 22 परसेंट जाते हैं उनके तो बच्चों कैसे रखेंगी उनकी पूरी नहीं होती है क्योंकि देखा गया है जो भी चाल्ड मेरेज होती है वह अंडर 18 होती है तो इसे ना समाज में बहुत साइब प्रॉब्लम्स क्रियेट होती है कि जब मा पढ़ी लिखी नहीं तो बच्चों को भी समाल नहीं पाती है जितने जीश्रीके से उसे समझाना चाहिए पढ़ाना चाहिए उनको देखने का तरह नहीं होता है तो यह बहुत साइब चाइल्ड मेरेज से हो रही है आज कर थीक ह पोक्स तो एक क्या है क्रिमिनल आइजेज सेक्स बेटिवीन आ माइनर एन एडल्ट चाइल्ड मेरेज अगर हो रही है कि लड़की 15 साल की है और लड़का 35 साल का है ठीक है तो यह एक तरहीं से लीगल हो जाता है क्या है अड़र्ड और माइनर के बीच जो सेक्स रिलेशनस अगर कोई अंडर 18 है और उसके साथ आप सेक्स कर भी लेते हो मतलब जो बन भी जाता है तो उसमें अगर वो कह भी दे बचा मतलब जो अडर्ट इंसेमेल है वो अगर हां वह वह दे तो उसको हम कंसेंट नहीं मान सकते हैं कि वह उसका माइन सेटना डेवलाप नहीं है कि व कर रहा है वो सही नहीं सही ये इसको बता सके तो उसको हम कंसेंट भी नहीं मानते हैं या अगर आप सब्सक्राइब करने चाहिए ताकि उसके बारे में जल्दी-जल्दी को इनकोई ठोज कदम उठाया जाए सकते हो पहला क्या है इसमें यह नहीं है कि मतलब बच्चों के लिए है बच्चों को मतलब अगर आप कोई ऐसी घटना देखते हैं और आप उसे रिपोर्ट नहीं करते हैं तो भी तरीके से क्राइम माना गया है अगर आप मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि आज कोई कांड हुआ है मतला आज कोई घटना हुई है तो आप उसको आज के आज रिपोर्ट करो या दो दिन बाद रिपोर्ट करो इसमें अगर आपका साथ 20 साल पहले भी कोई ऐसे घटना हुए तो आप उसे रिपोर्ट कर सकते ह उसको रिपोर्ट करने कोई टाइम लिमिट नहीं है ठीक है next क्या है राइट टू कंपंसेशन फॉर विक्टिम अगर कोई बच्ची है या बच्चा है जिसका आताइसी घटनाई हुई है तो उनको लोग नहीं बताना चाहते हैं चीजे और इस विजए से लोग आगे भी नहीं आते हैं कि कहीं ऐसा नहीं हो कि हम चीजें बता दें तो जो मोहले के रिलेटिव्स हैं जो दूद राज के लोग हैं हमारे बारे में गलत सोचे तो इसलिए यह इसमें कोई विक्टिम है तो उसकी चुपाके भी रखी जाएगी कि नेक्स हमारा क्या है कि प्रियोडिक पुलिस वेरिफिकेशन एंड बैग्राउंड चेक फोर एब्री इंप्लॉई हूं माइट इंट्रेक्ट विद चाइल्ड मतलब की जिसने भी किसी बच्चे के साथ इंट्रेक्ट किया है उनका बैग्राउंड भी चेक ही आता है इंडिया में अभी स्टेस हैं चाइल्ड मैरेज का तो क्या बताये गया है यह यूनिसेफ है मतलब कितनी बी टोटल अलोवर वर्ड में चाइल्ड मेरिज्ट हैं उनका वर्ड थर्ड जो है वो इंडिया में अकेले मिलता है एकॉर्डिंग टू एच फाइब 23 परसेंट अब दा और वूमन सर्वाइब गॉट मैरीड बिफोर टैनिंग दा लीगल आज ऑफ 18 मतलब कि क्या बोला है कि 23 परसेंट मैला आएं जो है वो अंडर 18 साल की उमर होने से पहले ही उनकी साधी हो जाती है ठीक है नेक्स्ट क्या है मतलब देखा जाए तो मेल में 17 परसेंट है और वूमेंस में मैक्सिम 24 परसेंट है जो अंडर 18 साधियां होती है जो चाल्ड मेरेज होती है तो आप इसको डाटा को भी धान में रखेगा इसमें स्टेट्वाइज डाटा हमारा क्या है नेक्स्ट वेस बेंगोल और बिहार अराउन 41 परसेंट सच वुमें इच हैड़ दा हाइस प्रिवलेंस और गयल चाल्ड मेरेज होती है वह कहां है मैंगौल और बिहार में हैं अरुन 41 परसेंट होती है अंडर इस मैरेज आर लोवेस्ट निन जमू कस्मीर जमू कस्मीर सबसे कम है लक्षदीप में उसके बाद और भी कम है लद्दाक हो गया हिमाचल प्रदेश हो गया गोवा हो गया नागलेंड हो गया केरला हो गया पुडुचेरी हो गया तमिलनाडू और यह रिपोर्ट के नुसार जमू कस्मीर हो गया लक्षदीप हो गया लद्दाक हिमाचल प्रदेश गोवा नागलेंड केला पुर्डुचेरी तमिलनाडू इन सारे स्टेट्स में सबसे कम चाहिल में होती है सबसे ज्यादा जो 41 परसंट में दिखा रहा है वेस्ट बंगॉल और भीहार में होती है तियर आफ मॉन एई जो ट्वंटी ट्वंटी फॉर्म मेरड विफोर टनिंग 18 है डिकलाइन 27 परसंट टुवंटीथ्री इन यूद लास फाइव इसमें पूला क्या गया है कि मतलब इसमें यह बोला गया है कि जिनके साधी हो चुकी है और जो 18 साल से पहले ही जिनके साधी हो चुकी थी वो डाटा जो था वो फैक्ट होता मतलब जो रिपोर्ट सी उसमें क्या गया 27% थी पहले अवर 23% थी लास्ट पांच सालों में बची है इन में सबसे ज्यादा रिडक्शन देखा गया है जो चाइल्ड मेरेश का था पहले बहुत होती थी यहां पर यह चीज़ें बहुत कम देखने को मिल रही है आज कल नेक्स हमारा क्या है laws and initiatives to prevent child marriage India's efforts for reducing gender gap जो चाइड मेरेश होती थी उसको कम करने के लिए और जो हमारा जेंडर गैप है उसको भी कम करने के लिए उसको मेंटेन करने के लिए बहुत सारे चीज़ें हमारे इंडिया में स्टार्ट की गई हैं बहुत सारे मतलब योजनाय चला लाई गई है इसकीम से लाई गई है बहुत सारे इनिसीटेफ लिए गए हैं उनके वारे में हम देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें इसकी तहत हुई है इंडिया रेटिफाइड दा कन्वेंशन ऑन दा ऐलमेनेशन ऑफ और फॉर्म्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस व से लिए हैं नेक्स्ट क्या हमारा आर्टीकल 16 ऑफ दे कन्वेंशन इस्टिकली फॉरबीट्स चाइड मैरेज जो इस कन्वेंशन को जो आर्टीकल 16 है वह बहुत स्टिक्रिमना करता है चायल मेरेज के लिए फिनेस्ट का है या मतलब जेंडर इनेक्वालिटी जैसे मामले आ रहे हैं वोमन के साथ डिक्सक्रिमिनेशन हो रहा है उनके खिलाब हम आवाज उठा सकें पर पर नोट कर लिए रहे हैं यह सारी किस्ते हैं चाहिल्ड मैरिजेशन अपर नोट कर लिजाएं आप इनको इनको नोट कर लिजाएं ठीक है यह हमारा आज का जो नेक्स हमारा आर्टिकल है क्या है गौश्ट टार्गेट टूरीज रोड एक्सिडेंट बाइफिटी परसेंट आप दाव दाव जो निदिन गड़ करी हैं उन्होंने अभी हाली में एक रिपोर्ट दी है या उन्होंने कहा है कि हम अगले चाहे सालों में जो माई रोड एक्सिडेंट्स होते हैं उनको 50 परसेंट करने के लिए ट्राइब करेंगे हम उनके लिए बहुत सारी मतब इनियसियेटिव्स लेंगी योजनाइच चलाएंगे ताकि जो डेथ रेट्स हैं उनको कम किया जासे कि इस से डिलेटिट मैंने आपको बहुत इंपोर्टेंट न्यूज हैं दो तीन न्यूज हमने आप से डिसकस की हैं स्टेटवाइज भी डिसकस की हैं तो आप पुराने वीडियो देख लीजेगा कलिया पर सुके उसमें आपको मिल जाएगा जो रोड एक्सिडेंस से डिडि इसमें देखो दिया गया है सिनेरियों के हैं माई रोड एक्सिडेंट इंडिया में होते हैं 1.5 लाग पीबल डाइट फ्रॉम देरोड एक्सिडेंट इन 2021 मतलब 1.5 लाग लोगों की डेथ हो चुकी है रोड एक्सिडेंट के वजए से अकोर्डिंग टेर्विज डेथ होती है जो रोड एक्सिडेंट होते हैं ठीक है नेक्स्ट के नियल 90% अब्डेक्ट अन रोड वर ड्यू टू स्पेडिंग ओवर टेकिंग एंड ड्राइविंग मतलब 90% जो डेथ होती है वह क्या होती स्पीड बहुत तेज हैं और अंडर्टेक कर रहे हैं किसी है और वर्ड की उसमें इंडिया ने फर्स फर्स रांक हासिल किया इस चीज में जो एक्सिडेंट होते हैं ठीक है नेक्स्ट हमादा क्या है क्या है पूर विजिबिलिटी मतलब की जब होता है जब मौसम खराब बारिस हो रही हो यह फॉक बगरा हो तो पूर अगर हम इना है सब्सक्क्राइब करण उससेNow कर रहे है हृँ उपना राश differentvoll चाहित है और वहाष घूर sıमान सब्राइल होते हैं उब यह चाई प्सक्राइब हो क्या है lack of awareness लोगों को पता ही नहीं होता कि अगर कहीं लिखा होता है कि दुर्गटना बाहुल शेतर तो लोग ध्यानी ने देते हैं कि क्या लिखा हुआ है वहां पर लिखा होता है लोगों को पढ़ना नहीं आता है या वेडनेस नहीं होती है जिसके चलते भी अगर आपको लगता है कि कुछ इंपोर्टन पॉइंट है रखते हैं आयोप आपको क्लास अच्छी लग रही होंगी अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो आप जरूर लाइक कर दीजिए और हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले जो भी वीडियों है क्या है करेंट अफियर्स के हो या अलग सब्यक्त के हो तो